नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरो छत्तीसगढ़ में। मैं हूं आपके साथ सुनील चौहान। अब करते हैं बुलेटिन की शुरुआत आज की महत्वपूर्ण खबरों के साथ। छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए आज मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गोधन योजना के लाभार्थियों को खाते में 21 करोड़ 31 लाख रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर किए हैं। इसके तहत 16 से 31 मई तक गौठानों में खरीदी गई गोबर के एवज में 4 करोड़ इक्यानवे लाख रुपए ग्रामीण पशुपालकों को भुगतान किया गया। वहीं गौठान समितियों को 8 करोड़ अट्ठानवे लाख और स्व सहायता समूह को 6 करोड़ उनतीस लाख रुपए की लाभांश राशि और गोठान समितियों के पदाधिकारियों की मानदेय राशि एक करोड़ तेरह लाख रुपए शामिल है। गोबर विक्रेताओं, गोठान समितियों और महिला स्व सहायता समूह को इस राशि को मिलाकर अब तक पाँच सौ अड़तीस करोड़ नवासी लाख रुपए का भुगतान किया जा चुका है। तो आपको बता दें, छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए खुशखबरी है और आज सरकार की तरफ से काफी सहायता प्रदान की गई। आपको बता दें, जिसमें सहायता में 16 से 31 मई तक गोठानों से खरीदे गए गोबर के एवज में चार करोड़ इक्यानवे लाख रुपए ग्रामीण पशुपालकों को भुगतान किया गया। गोठान समितियों को आठ करोड़ अट्ठानवे लाख और सहायता समूह को छह करोड़ उनतीस लाख रुपए की लाभांश राशि और गोठान समितियों के पदाधिकारियों की मानदेय राशि एक करोड़ तेरह लाख रुपए शामिल है। तो आपको बता दें, गोबर विक्रेताओं, गोठान समितियों, महिला स्व सहायता समूह को इस राशि से मिलाकर अब तक पाँच सौ अड़तीस करोड़ नवासी लाख रुपए का भुगतान किया जा चुका है। राग द म्यूजिकल ग्रुप ने राग रंग समर कैंप का आयोजन किया था। वहीं अब इसके समापन कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि जगदलपुर विधायक रेखचंद जैन शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने बच्चों का उत्साहवर्धन भी किया और आयोजकों को साधुवाद किया। आपको बता दें, समर कैंप में प्रशिक्षित बच्चों की आकर्षक प्रस्तुतियों ने अतिथियों समेत उपस्थित लोगों का मन मोह लिया। तो जगदलपुर में रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें बतौर मुख्य अतिथि रहे विधायक रेखचंद जैन। जगदलपुर के बस्तर जिला पनका समाज कबीर पंथ विकास समिति ने ग्राम पंचायत माड़पाल में गरिमामय समारोह में कबीर जयंती मनाई, जिसमें सांसद दीपक बैज और विधायक जगदलपुर रेखचंद जैन उपस्थित रहे। साथ ही उन्होंने लोगों को भी संबोधित किया। आपको बता दें, बस्तर जिला पनका समाज कबीर पंथ विकास समिति के रसोई घर निर्माण हेतु दो लाख पचास हजार रुपए और कबीर कुटी निर्माण हेतु पांच लाख रुपए देने की घोषणा भी की।
बहुत ज्यादा चरम में रहे। उन स्थिति ने बहुत ज्यादा इन परिस्थिति ने उनको दुआ और छंद अगर अपन मन विश्लेषण करवा, वास्तव में दिल के पूरा छून बार निकले थे सियान का जन माता बहन मन। ये कबीरदास रहस्यवादी कवि अमन मन जो देश का जब जो समाज को सुधारने का उन परिस्थिति ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभालो। वास्तव में उनके उनका आज वाला मन उनके याद करो।
और कैसा होगा कि उन्होंने कहा कि माटी कहे कुमार से, माटी कहे कुमार से, तू क्यों रोंदे मोहे, एक दिन ऐसा आएगा मैं रोंदूँगी तुहे।
अगली खबर बस्तर से है, जहाँ सांसद दीपक बैज और विधायक रामजन बेजाम कोरगाली पहुँचे। आपको बता दें, कोरगाली चारों तरफ पहाड़ों से घिरा हुआ एक छोटा सा गाँव है, जहाँ सांसद दीपक बैज और विधायक रामजन बेजाम ने मिलकर सड़क के लिए चार करोड़ चौंतीस लाख की राशि स्वीकृति कार्रवाई की है। और आपको बता दें, आने वाले समय में गाँव के अंतिम घर तक सड़क की सुविधा पहुंचाएँगे। तो आपको बता दें, विधायक रामजन इस कार्यक्रम में मौजूद रहे और दोनों ने बस्तर को दी है बड़ी सौगात। करीब चार करोड़ की राशि को मंजूरी दी है, जिससे इलाके की सड़क बनेगी। बस्तर में बिछेगा सड़कों का जाल और काफी सहूलियत होगी गाँव के लोगों को, क्योंकि देखा जा रहा है गाँव के लोगों को चारों तरफ पहाड़ होने की वजह से उनको परेशानियाँ होती थी आने जाने में। और दोनों ने बस्तर को बड़ी सौगात दी है। चार करोड़ की राशि से इलाके की सड़क को बनाया जाएगा। तो बस्तर पहुँचे हैं सांसद दीपक बैज और उन्होंने जाकर इलाके के लोगों को बड़ी सौगात दी है। विधायक रामजन भी इस कार्यक्रम में मौजूद रहे और साथ ही साथ आपको बता दें, बस्तर में विधायक रामजन और सांसद ने इलाके में करीब चार करोड़ राशि की बड़ी मंजूरी दी है सड़कों को लेकर। इलाके की सड़कें बदहाल थी, जिससे लोगों को आने जाने में परेशानियाँ होती थी। चारों तरफ जंगल था। अब सड़क बन जाने से इलाके के लोगों को काफी सहायता मिलेगी और वहाँ पर विकास की रफ्तार धीरे-धीरे सुचारू रूप से ठीक होगी। जगदलपुर में अखिल भारतीय ग्रामीण डाक सेवा संघ के द्विवार्षिक सम्मेलन में सांसद दीपक बैज और विधायक शामिल हुए, जहां उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज भले ही संचार की आधुनिक सुविधाएँ उपलब्ध है, पर डाक सेवा का महत्व आज तक खत्म नहीं हुआ है। साथ ही रेखचंद जैन ने डाक सेवकों की मांगों से सहमति जताते हुए कहा कि हमारे लोकप्रिय और युवा सांसद दीपक बैज जी हर मुद्दे पर मुखर हैं और आपको मांगों को संसद में उठाएँगे।
नहीं हुआ। आज भी अगर हमारा दीपक भाई सांसद है, अगर जन्मदिन का कहीं तो कोई पत्र अगर लिखा हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट का, चाहे प्रधानमंत्री जी का हो, चाहे राष्ट्रपति का हो, चाहे अन्य केंद्रीय मंत्रियों का हो, चाहे हमारे राज्य सरकार का और मंत्रियों का हो, चाहे और बड़े नेताओं का हो, आज भी हमको अगर बधाई संदेश आता है तो डाक के माध्यम से आता है। इसलिए डाक सेवा कभी कमजोर नहीं हुआ है। आज भी डाक सेवा जिंदा है, डाक सेवा आज भी मजबूत है और आज भी हमारे बहुत से ऑफिशियल काम आज भी डाक सेवा के माध्यम।
जगदलपुर के बस्तर जिले के अति संवेदनशील क्षेत्र की रहने वाली देवकी ठाकुर का दाई आँख का मोतियाबिंद का सफल ऑपरेशन किया गया। आपको बता दें, पंद्रह वर्षीय देवकी ठाकुर कक्षा सातवीं में पढ़ाई करती हैं, जिसके बचपन में दोनों आँखों में मोतियाबिंद था, जिसका इलाज शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल में सफल ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन के उपरांत देवकी को ठीक से दिखाई देने लगा है। तो पंद्रह साल की देवकी का मोतियाबिंद का ऑपरेशन किया गया और ऑपरेशन के बाद देवकी को ठीक से दिखाई देने लगा है। डॉक्टर ने पूरा ऑपरेशन ठीक से किया और ऑपरेशन के उपरांत उनके आँखों में मोतियाबिंद हो गया था, जिसका ऑपरेशन किया गया। और आपको बता दें, शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल में इनका मोतियाबिंद का ऑपरेशन किया गया और बिल्कुल अब इनका आँखों का विजन ठीक हो चुका है। पंद्रह साल की देवकी का आँखों का ऑपरेशन किया गया मोतियाबिंद का, और ऑपरेशन के बाद ठीक से दिखाई देने लगा इनको और ऑपरेशन को डॉक्टर ने ठीक से किया। और इनको बताया जा रहा है काफी लंबे समय से मोतियाबिंद था, मोतियाबिंद का ऑपरेशन इनका ठीक हुआ है। छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव को महज कुछ महीने ही अब बचे हैं। ऐसे में चुनाव का समय जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, वैसे ही इन विधानसभा क्षेत्रों में जनप्रतिनिधियों ने अपनी सक्रियता को बढ़ा दिया है। पार्टी के नेता हर मौके पर आम जनता के बीच पहुंचकर उनसे रूबरू हो रहे हैं और उनकी समस्याओं को सुनने का काम कर रहे हैं। ऐसा ही कुछ नजारा इन दिनों भटगांव विधानसभा में भी कुछ महीने से देखने को मिल रहा है, जहाँ सभी दल के प्रतिनिधि मोर्चा संभाले हुए हैं, तो वहीं एक राजनीतिक दल में स्थानीय प्रत्याशी की मांग को लेकर चर्चाएँ गर्म हो रही हैं।
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है और निश्चित ही कई जगहों पर जो चर्चा में आया है, भटगांव विधानसभा लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी अन्य क्षेत्रों से आए हैं, स्थानीय लोगों में नाराजगी है। जैसा जो हम लोग भी क्षेत्र में दौरा करते हैं, स्थानीय लोगों का कहना है कि हम स्थानीय कैंडिडेट रहेगा तो हमको काम करने में आसान होगा और स्थानीय जनता का भी मांग है। स्थानीय जनता चाहती है कि हमारे नज़दीक का कोई नेता हो, हमारे दुख सुख में शामिल हो, इसलिए ये मुद्दा उठ रहा है।
देखिए, भाजपा में कहने को है कि अनुशासन है, बाकी भाजपा के कार्यकर्ता जितने भी हैं सब बौखलाए हुए हैं। सत्ता किसी भी प्रकार से वापस आने की कोई उम्मीद उनको नहीं है। कांग्रेस की सरकार रिपीट हो रही है, ये तय है। तो ये इस प्रकार के बयानबाजी है और ये जो उनका अंदरूनी कलह है, आपस में बड़े नेताओं का कार्यकर्ताओं से कोई सामंजस्य है नहीं, तो ये सारी बातें उठ उठ के आ रही हैं। कार्यकर्ताओं की जितनी उपेक्षा भाजपा ने की है वो सब अब सतह पे आ रहा है, दिखाई दे रहा है। बाकी कोई मुद्दा।
देखिए, भाजपा विधानसभा भटगांव में जो है ना, दूध के पैकेट में मिर्ची पाउडर डाल के काम चला रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक हम भाजपा के मानते थे कि अनुशासित पार्टी है, हाई कमान जो कहते जो थोप देगा उस सर कांधे पे उठा के सब चल रहे थे भटगांव में, लोगों की अपेक्षाएँ भी थी। लेकिन देखने वाली बात यह है कि पिछले दो पंचवर्षीय में साफ हो गया है कि दूध के पैकेट में मिर्ची डाल करके वहां पे काम नहीं चलाया जा सकता। स्थानीय मुद्दे, स्थानीय लोग और स्थानीय विधायक के रूप में इसलिए मांग कर रहे हैं क्योंकि बाहर के जो प्रत्याशी हैं वो कभी पंद्रह साल तक कोई काम किए नहीं इस क्षेत्र में, और आज जो है कोई जसपुर से आकर और कोई अंबिकापुर से आकर यदि कोई चाहता है कि सबसे अच्छी जमीन, राजनीतिक जमीन वहाँ तलाशे भटगांव में, तो ये उनके लिए वहाँ की जनता जो तैयार होकर बैठा हुआ है कि इस बार उनको जो है बाहरी प्रत्याशियों को जो है पैराशूट जो प्रत्याशी कहलाते हैं उनको लात मार के बाहर कर देंगे।
और मेरे छत्तीसगढ़ में वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का मेरो छत्तीसगढ़ में। अब रुक करते हैं अगली खबरों का। कोरबा में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार आने वाले चुनाव के तहत कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी ने जिले के कई मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया है। इस दौरान उन्होंने मतदान केंद्रों में उपलब्ध सुविधाओं का अवलोकन किया, साथ ही बिजली, पानी, शौचालय की व्यवस्था सुनिश्चित करने के साथ दिव्यांग मतदाताओं हेतु रैंप बनाने के भी निर्देश दिए हैं। तो आपको बता दें, कोरबा में सुविधाओं को लेकर जरूरी निर्देश दिए गए हैं और चुनाव को देखते हुए इस दौरान उन्होंने मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया। जिले के कई मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया गया। निर्वाचन अधिकारी इस मौके पर मौजूद रहे और जो जो खामियां देखी गई उनको ठीक करने की बात कही गई। साथ ही बिजली, पानी, शौचालय की व्यवस्था सुनिश्चित करने के साथ दिव्यांग मतदाताओं हेतु रैंप बनाने के भी निर्देश दिए गए हैं।
प्रदेश की कांग्रेस सरकार के कैबिनेट मंत्री शिव डहरिया ने आरएसएस पर की गई आपत्तिजनक टिप्पणी पर बृजमोहन अग्रवाल ने अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी है। बृजमोहन ने कहा कि आरएसएस देश की ताकत है, देशभक्ति की पाठशाला है। ऐसे सामाजिक संगठन पर अशोभनीय टिप्पणी करना देशभक्तों का अपमान है। साथ ही उन्होंने कांग्रेस से हो रहे सवाल पूछा कि आजादी की लड़ाई के 250 सालों के इतिहास में एक भी कांग्रेस अगर शहीद हुआ, अपनी जान दी हुई है तो हमें बताएँ। तो आपको बता दें, बृजमोहन ने कहा कि आरएसएस देश की ताकत है और देशभक्ति की पाठशाला है और ऐसे सामाजिक संगठन पर अशोभनीय टिप्पणी करना देशभक्तों का अपमान है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि कांग्रेस से सवाल पूछा और कहा कि आप बताइए कि आजादी की लड़ाई के ढाई सौ सालों के इतिहास में एक भी कांग्रेसी अगर शहीद हुआ हो, अपनी जान दी हो तो हमको बताएँ। तो चुनाव को देखते हुए आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार चल रहा है और छत्तीसगढ़ में जिस प्रकार विधानसभा चुनाव आ रहे हैं, जिसको देखते हुए पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप आरोप प्रत्यारोप कर रहा है। छत्तीसगढ़ के सामरी में विधायक चिंतामणि महाराज ने कुटकू चौक में जन चौपाल लगाई है, जहां उन्होंने ग्रामीण जनों की समस्याओं को सुना, जहां ग्रामीण वासियों ने चिंतामणि महाराज का स्वागत सरगुजिया संस्कृति से किया। साथ ही ग्रामीण जन ने बारी बारी से अपनी समस्याओं को रखा है, जिसके बाद उन्होंने प्राप्त आवेदन को समय सीमा में सभी की कार्रवाई करने हेतु अधिकारियों को निर्देशित किया है। साथ ही आपको बता दें, विधायक नए भवन निर्माण का कार्य धीमी गति से चलने से नाराज भी दिखाई दिए, जिसको लेकर अधिकारियों को फटकार लगाते हुए भी देखे गए और कहा कि जल्द से जल्द निर्माण कार्य को पूरा किया जाए। तो सामरी में चौपाल में ग्रामीण जन की सुनी गई समस्याएँ और जो समस्याएँ थी, खामियाँ थी, उनको दूर करने की बात की गई। समय सीधा सीमा तक कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। तो ग्रामीण चौपाई लगाई गई और विधि जो वहां की संस्कृति है उसी के आधार पर उनका स्वागत किया गया। रायपुर के दौरे पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव प्रदेश कार्यालय की बैठक में शामिल हुए। बैठक के बाद महासमुंद के लिए होंगे रवाना। ये खबर आपके साथ हम साझा कर रहे हैं। रायपुर के दौरे पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव हैं और आपको बता दें, बैठक के बाद महासमुंद के लिए होंगे रवाना। प्रदेश कार्यालय की बैठक में होंगे शामिल और पेंशनधारी सम्मेलन में भी करेंगे शिरकत। बैठक के बाद महासमुंद के लिए रवाना होंगे, पेंशनधारी सम्मेलन में भी शिरकत करेंगे।
तो ये खबर आपके साथ हम साझा कर रहे हैं। पेंशनधारी सम्मेलन में शिरकत करेंगे और आपको बता दें, रायपुर के दौरे पर है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव। प्रदेश कार्यालय की बैठक में शामिल होंगे, जानकारी लेंगे, लोगों से बात करेंगे क्या कुछ चल रहा है प्रदेश कार्यालय की बैठक में। बैठक के बाद महासमुंद के लिए रवाना होंगे, वहां पर उनका कार्यक्रम है, उसके बाद जानकारी ली जाएगी किस प्रकार से कार्यक्रम चल रहा है और इस बैठक में पेंशनधारी सम्मेलन से भी शिरकत करेंगे। तो पेंशनधारी सम्मेलन में भी शिरकत करेंगे। तो ये सब खबर सामने आ रही है। रायपुर के दौरे पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव चुनाव को देखते हुए काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं। प्रदेश कार्यालय की बैठक में शामिल होंगे। जगदलपुर बस्तर में धर्मांतरण को लेकर हो रहे विरोध पर आबकारी मंत्री कवासी लखमा ने बड़ा बयान जारी किया, जहां आबकारी मंत्री ने कहा कि धर्मांतरण के नाम पर बीजेपी ओछी राजनीति कर रही है। वहीं इस बयान के बाद बीजेपी प्रदेश महामंत्री केदार कश्यप ने कहा कि कवासी को धर्मांतरण के विषय पर बोलने का कोई अधिकार नहीं है। कांग्रेस कार्यकाल में होते धर्मांतरण की पुष्टि स्वयं उनके अधिकारी कर रहे हैं। अगली खबर जगदलपुर से है, जहां पुराने जमीन कब्जा विवाद को लेकर हत्या करने का मामला सामने आया है। आपको बता दें, पुलिस द्वारा टीम गठित कर ग्राम कुरंदी से आरोपों को घेराबंदी कर पकड़ लिया गया है। फिलहाल पुलिस द्वारा आरोपी से पूछताछ की जा रही है, जहां आरोपी ने घटना घटित करना कबूल कर लिया है। साथ ही आरोपी से चाकू को जब्त कर लिया गया है। बताया गया कि आरोपी मंगल राम कश्यप को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया जाएगा। कांकेर शहर के रिहायशी इलाकों में भालू देखे जा रहे हैं, जिसे देखकर लोगों के दिलों में दहशत का बना हुआ है। आपको बता दें, भालू के हमले से कई लोग घायल हो गए हैं। वहीं वन विभाग इन वन प्राणी को निकालने में नाकाम दिखाई दे रही है। तो भालू के हमले से कई लोग घायल हो गए हैं कांकेर में और देखा जा रहा है कि वन विभाग इसमें नाकाम दिखाई दे रहा है। रिहायशी इलाकों में भालू घुस आए हैं और जो कि लोगों को काफी नुकसान पहुंचा रहे हैं। लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, लोगों में दिलों में दहशत है, लेकिन उसके बाद भी वन विभाग इसके आगे फेल हो, हो, होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि रिहायशी इलाकों में भालू कई दिनों से, उसके बाद भी वन विभाग इनको निकाल नहीं पा रहा है।
तो आपको बता दें, भालू के हमले से कई लोग घायल भी हो गए हैं कांकेर में और लगातार इसकी शिकायतें आ रही थी। वन विभाग को लिखकर भेजा गया था, रिहायशी इलाकों में भालू घुस आए हैं, उनका कहर देखने को मिल रहा है कांकेर में। और कहा गया था कि वन विभाग से कि आप भालू को इलाके से निकालिए, लेकिन उसके बाद देखा जा रहा है कि भालू नहीं निकाल पाए हैं वो इलाके से और लोगों के मन में डर है और भालू के हमले से लोग काफी घायल हैं। और फिलहाल मेरो छत्तीसगढ़ में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए इंडिया वॉइस के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।